मित्रों आपडे आगर दुख कहानी नी अंदर पिल आपडे भागी एकनी अंदर जोई गया आजे दुख कहानी नी अंदर हेमा दिलिफ औने एक नानोकुल जे बालक जे होई से एना विशे आपडे आजे पाठ ने चर्चा करीशू तो दरेक विध्यार्थी मित्रों ने मारे निवदन से के पतानोकुल पुस्तक नी अंदर ध्यान दुरे तो वधारे मजा आऊ से सवक्रतम मित्रों दुख कहानी नी अंदर एसपाल उनका लेखक है ये ठोस एथार्थवादी कहानी है आगे देखिए तो एक मध्यम वर्गियों परिवार से औरत और एक बालक ये कहानी लेखक ने लिखी गई हुई है आगे रेखिए दो कहानी में जिसे मनुस्य सर्वे पक्षा समझ कर भरोसा करता है जारे पूरे पूरी दिली पने हेमा ने 77 जारे दिली पे हेमा ने पूरे पूरी 77 रताप पी दिदी से अने अपमानित तीरसकार प्राप्त हो तब एक दम जाने की इच्छा होने लगती है वो बात रुकना संभव नहीं है जारे आओ एक पती पत्नी वच्चे नो जे प्रेम हो इसे अने जे प्रेम ये जारे पती ये पत्नी ने पूरे पूरी सतंत्रता आपी से एना पसी जारे हेमा अने दिलिप वच्चे नो जे प्रेम से अने एक दिवस एक दिवस ए पताने जे सहेली जारे फिल्म जोवा जाय से जारे ए रिशाई अने पताना पिये जतीरे से आने एक कहानी पासर लेखा के सरस्मजानी ए दुख विसे नी गटना दिर्शावा मावी से आगे देखिये दिलिप ने हेमा पूर्ण सतंत्रता दी थी पूर्ण जो भी करना चाहती है वो उसका कितना आदर करता था आदर सन्मान और दिलिप उसे ए हेमा को आदर करता था सन्मान करता था कितने आन्ततिक एक दुसरे से कितने वो प्रति अनुस्रूत थे वो बहुत से उसे अती अती उसे केते हैं से कहेंगे अती उसे ज्यादा से ज्यादा उसे जब हेमाने संतुष्ण कर सका और केवल हेमा दिलिप से उसकी सहली साथ एक दिन फील्म देखने के लिए सीनेमा जाता है उसी के कारण एक दिन वो हेमा एक दिन सारा दिन वो रुठी रुठी लेती थी दुसरे दिन उसे माईके चले गई दिलिप ने ख्षोप का अंत ना रहा उसे ख्षोप उसे दुख का अंत ना रहा जब सितंबर का महिना चल रहा था और उसके बाद बसंदरुतु चल रही थी दिन बर पानी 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 पर रहता था बरसता था और दिलिप बेठक में उनके घर में खिटके के पास वो बेठे थे परदा डाले बेठे थे ताव उसे विष्णुथा की विरख्ति उसे कहते है, महराई की उसे कहते है तो तब सवयम की गलाने मिज डोक उसे कहते है स्वयम यतना बन जाते हैं उसे डोक हो जाते हैं एक मिनीट गुजारा करना मुश्कील हो जाता है वित्रो अयां एक सामन्य बाबत एक नौजिवी बाबत आपने कहिए तो एक सामन्य बाबत नहीं अंदर जारे दिलिफ जारे उनकी सहिली के साथ एक दिन सिनेमा घर में फिल्म देखने जाते हैं तब उनकी पत्ने रेर उठी सुट्री उनके पियर पियर चली जाती है तब वो चले जाने के बाद एक दिन दिलिफ वो उनके घर में बेठे बेठे एक दिन निकाना मुश्कील हो जाता है वो समी को भी इतने पर देखे दिलिफ ने खिच कर सोजाने कि यतन मिस कोषित करने लगा वो सो जाने का कोषित कर रहा है लेकिन उसे नींद नहीं आती उसके बाद क्या होता है जीने पर छोटा सा भाई उनके दिलिफ का छोटा भाई वो ढम-दम से उतरने प्रोद चले जाने से बाद सुनाई देता है उसे होए आपकों में आदा आदा खोल उससे दर्वाजे पर और देखा सो जाने के बाद दिले उससे वो आदा सोया हुआ है अदा नहीं सोया है उसकी आखों में से वो सामने वो खिड़की के सामने वो दर्वाजे था उसके सामने उसके नजर डाली छोटा सा भाई ने उसे में हटा कर पुछा, भाई जी आपको कही जाना है, मैं मोटर साइकल ले जाओं, उनका छोटा सा भाई है, उसके कही ट्रहिलने के लिए जाना है, तो उसके बड़े भाई ने उसे पुछा, कि आप कहीं भी जाना है, तो दिलिप ने, वो दिलिप ने कहा, इस वितन से सिग्रवा, छुटकरा पाने के लिए लिए, दिलिप ने हाथ से इसारे से इजाज़त दे दे, जारे, चल दी सी, और उसके सामने इसारा, इसारा मिस संकेत, संकेत मिस करके उसे इजाज़त, परवा गुजरातिनी अंदर उसे उन्होंने बन कर ली फिर एन्हें इसारों करी अन्हें पसी किदू अन्हें फरी थिये एन्हें आखों से सोवा माटे प्रित्म करी रहे होशे पर यह उंगावती न थी आगे दिवार पर नटंगे क्लाक मिस गडियाल उसे के तहन से कब्रेशते गुजते हुए छबज जाने का उसे सुचना दी गई अहिया मित्रों कारण के एना डिवाल उपर घडियाल जारे ए लटका विली से औने त्यारे ए घडियाल ना अवाज थी जारे ए गवार थी औने पसी एने ए छव आग्या से औने छव आग्या होई एवी सुचना दे दिव दिलिव का अनुभव हुआ मेरा देह देह मी सरीर मेरा देह यू केद पड़े रहेगा मारू सरीर से आवी नावी दित पड़े रहे से मेरा देह की केद में पड़े रहेगा उठकर खीड की के पर्दा जारे सुतों से त्यारे यह बारी लोजे पर्दों लगावेलों से और पर्दों हठा विने जुए से त्यारे आगजू यह पर्दा हठा कर तो देखा तो बारिश मित्रो सितंबर वर्षारुतु का उसका वर्षारुतु चल रही है और उससे ये बारिश थी वो बारिश थम गई थी मिस बारिश वर्षाद ये बन थाई गयो तो अब दूसरे से दूसरा बै हुआ कोई भी बेठेगा और अब प्रिय चर्चा चल जाएगा और उसने देखा और कोई दूसरा आएगा और इदर बेठेगा और वेर्षा ही चर्चा चलेगा उनके बाद वो उनके पास साइकल थी उसके बार मिंटो पार्क उसे के तह है उनके सहर में एक मिंटो पार्क गार्डन है वहाँ पे वो उठा भाई की साइकल लेई और गली के किचर के बचता हुआ अधी लोग को निगाओ पे छिपाता हुआ मोरी दर्वाजे उसके गाओ में मोरी दर्वाजे पर बाहर निकल कर पूराने फसील से बाग से होता हुआ मिंटो पार्क में यह लंबे चोड़े मेदान में पाने बरा गास पर पहुचा तो तेज़ ज़क्र में ठुठोने की से समय कौन आता है उसने वह मिंटो पार्क जो बाग था वहाँ जाकर तो देखा तो वहाँ पे कोई नहीं था उसने मन ही मन में सोचा क्या नहीं का मन ही मन में उसने सोचा कि यह 6 बज गई है और बारिस का मोसम चल रहा है और इदर ठीटूरने के लिए ठंड लगने के लिए ठीटूरने लिए इदर कौन आएगा उन्हें मन ही मन में उसे सोचने लगा आगे देखिए उस एकांत में के एक बेंच के सहारे ये एकांत में जाकर वहाँ पे बाग में एक बेंच पड़ा हुआ था उसे वहाँ जाकर वह बेटने लगा सीर मिस माथो आपने के ये सीर पर टोपी उतार कर बेंच पर रख दी लेकिन ठंड लगने की मस्तिक में व्याकुलता कम हो गई उसे सीर पर टोपिया पे रिची और टोपी उतार कर उसे बेंच पर रखी तो उसने सोचा कि ये बारिश का मोसम है अगर ठंड लग जाएगा तो बीमार हो जाओंगा इसलिए उसके बाद ख्याल आया यादि ठंड लग जाने से वह बीमार हो जाएगा उसने सोचा अगर उसकी हालत बराबर हो गई हालत खराब हो गई सुरी इदर खराब हो गई वह सुपसाप चायद इसी तरह दुख को के लही सहे ना पड़ेगा किसी को अपने दुख को भाग लेदने के लिए बुलाएगा एक दिन मृत्यू डबे पाव आईगी तो उसके रुक्ये कारण रदे की व्यता रुक को लेगे शीर पर सब उससे वह सोचने लखा वहां पर बाग में वह ऐकले एकले सब एकले दीन एह दूख आएगा एग दिन मृत्यू जरूर आएगा वह सारा सा सोचने लगा नीसतवदवत उसे केता है नीष्वास उसे केता है वह करवाट बदल ली ठंडी से खाने के लिए ठंडी ए खाने वा बेट गया उसके बाद समिप तीन फ्लाग मुख्य रिल्वे तीन फ्लाग मिस अहीं नजिक जारे मिंटो पार्क बाजुमज त्रीन रस्तावाडों त्रीन जे रिल्वे पाटा आपड़े कई इसे जारे ये त्रोट जारे ये ट्रेन आवाज वानों अवाज थाई रियो स समिप तीन फ्लाग तीन मुख्य रिल्व लाइन की कितनी गाडिया गुजर रही थी वो दिलिपने मालूम नहीं था क्यों कि वो दूख था उसे मन में कहीं न कहीं वो सोचने लगा था एक दिन मृत्य आएगा सब लोग मुझे बेड़कर रोने लगेगा वो दूख रोने लगा वहाँ पर मेरी पत्नी हेमा भी होगी वो सब सारा वो सोचने लगा तो जब उसके पास वो ट्रेंड जा रही थी उसका कोई अता पता नहीं था गाडिया गोजर सुकी थी अवधर दिलिप का ध्यान न लगा जब फ्राइंटर मेल तुफान तीवर बेस से आपने कहीं से मित्रों जा रहें रेलवे ने अंदर एक्स्प्रेस आवती हो और त्यारें अलग अलग त्रेनों नो ये श्पीड होई से और ये श्पीड नो जारें आप तो ये त्यारें पर अहीं मित्रों ये फ्रांटियर मेल तुफान में तीवर अवाज जड़ाप थी आवती होई से त्यारें कोला हॉल त्यारें आपने ए गाड़ी अवाज जारे करती होई और ये नो कोला हॉल ये लमीस अवाज इने करतो होई से आरें गुज गया कि प्रिंटियर मेल तुफान यह आ रहा है इसे बाद वहाँ पर बेठे-बेठे साड़ा नौ बज गए थे वह सोचने लगा तो वह साड़ा नौ बज गए थे वह सहे अन्या के प्रतिकार एक सन्मान से देखा और उसके बाद मन हलका हो गया लोटने के लिए उठा सरेर में कुछ सिथिल थिया यह मित्रों ए सिथिलता एना नियंदर ताकत न थीब कालन साइकल लेकर वह पेदल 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 बागो बाग जारे पोताने के साइकल से यह चालतो चालतो अने पग थी यह बादसाई मजीद और मेदान अत्या सहे नियंदर जे गली से अनि गली नियंदर यह किये सितिलता बाकी रहने के कारण साइकल पर सड़ा नौ बदल पेदल बागो बागो से बादी मज्जीत टक साली दर्वाजे से टक साली से बाटी दर्वाजे पहुचा मार्ग में सायद कोई वेक्ति दिखाई दिया नहीं था क्योंकि बर्शारतु का मोसम था रात का समय था साड़े नौ बजी थे दिलिप ने देखा रास्ते पर कोई भी वेक्ति नहीं थे सड़क के किनारे स्तब्द था कि बिजली का लेम निसकाम से आपने मित्रों जोईये से जारे रस्ताव पर गणाबदा ए लाइटनी वेवस्ता वर्शारतु ने अंदर जारे अनेक प्रकार्णा ए जीवड़ा आपने जोवा मनता हो इसे त्यारे ए दिलिप पोताने साइकल लाई और चालतों चालतों ए आविरियों से सड़क पर पढ़ रहा था मनुस्य के अबाव कुछ पी परवान नहीं कर डाले और यहां से पतंग गोले मिस आपने चमासाने अंदर जारे जो यह से जारे कोई भी लाईट चालतों वो इसे त्यारे पत्नग्या से ए पोतानों ए गोड़ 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 चकर थी और चकर लगावी और नूत्य नूत्य खरतों और यह वह विचारी रहो से जगत में अद्बुत नमूने है दूनिया उसे कहते हैं दूनिया में अलग-अलग यह नमूने होते हैं प्रत्य पतंगा का नसक्त्र भाति अपने मार्ग पर चकर कारता रहा और कोई छोटा सा कोई बड़ा हैं सुझे कोई दाय कोई बाय और कोई आगे कोई विपरीत गीत में गति में अंतर चका कर कारते लगें कोई किसी से टकराता नहीं था व्रुक्स के पत्ते भी बिगे हो गये थे बिजली के लेंप में चमकता हुआ दिखाई देता था ज्यारे मित्रों वर्साद ज्यारे पड़तो हो और अने वर्साद पढ़िया पसी और रही गयों हो और रही आपसी व्रुक्स्तन दिया बınt को ब Mex歪 14 जारे चारे यहां पलाप जारे रात्रि ना समय हो आने प्रकास लाइट नो जारे प्रकास पड़तो होतो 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 है जारे बिजृणी पिणता होतो होतो है साइकल ले चालतो चालतो जा रहे यह आवीरियों से त्यारे यह बात तु अनुबोती यह जोई अने विचारी रहे उसे बिगे पत्तों के बिजली के प्रकास में चमचमा रहे थे आगे दिखिए उसके बाद एक लेंप के नीचे आगे बढ़ने के बाद एक छोटी सी परचाई जारे त्यां एक थांबरों से मित्रों अने जारे यह प्रकास जारे पड़े से अने जारे आगर जाया पसी आपने र पकोड़े में भजीया नि थाड़े में लई अनि बेट धेरिया में धगली करी अनि बालाक बेठों से त्यारे तिलिप यह परचाई यह जो होई से आगे देखिए एक लेंब के निचे आगे बढ़ने पर एक छोटी सी परचाई आगे फसलती हुई से चलती जो जो वह लेंब से आगे बढ़ता तो परचाई पलट कर पाचे पीछे हो जाती थी बीच-बीच में व्रुक्षक की टहन या परचाई के उपर जब निकलती थी सड़क पर पड़ा प्रतिक पिकापत्ता की किरण उतर रहते दिलिप ने सोचा मुष्ट आएंपी प्रश्णत हमारे हैं यह से मित्रों मनुस्य बीना संसार कितना व्यस्त है और कितना रोचक है जारे मित्रों दुनिया में कोई मानसति ना हो है तो यह सुझे मन रंजन जिव कोई ना हो है मनुस्य के बीना संसार कितना व्यस्त और रोचक है आगे देखिये कुछ कदम मिस थोड़ू के चालवा थी कुछ कदम आगे ही सड़क पर किनारे निम्बू के व्रुक्स के चाया एक थोड़ा के डगला आगड जारे दिलिप जारे जाय से त्यारे मित्रों एक लिम्बू रुजार से और जार ना पसी चाया उन्हें अदर स्वित सफेद और सीजदिकाय दिया और बढ़ने लगा मालूम हुआ परंतु सदी में सुनसान सड़क पर पाई जामा और पहरे हुए थाली में रखे वह कुछ बेच रहा था एक ठंड नी अंदर एक नानोकड बालक से मित्रों और एना सरीर उपर जारे टूटा फूटा एना कपडा से और दिलिप जारे एना सामे जोय से और जोया पसी बालक काईक वेची रही हुआ त्यों एलागी रही से तो मित्रों आपने भाग एक नी अंदर एक कहानी जोय और भाग बे नी अंदर पाठ वीशे ए दुख कहानी वीशे आपने एना वीशे पन एक चर्चा करी अने हावय मित्रों भाग त्रोण नी अंदर आगर एक नानुकुरु बालक जारे पोता नी धेरिया लएन जारे बेठों से और बेठा पसी जारे दिलिप एना सामे जारे आविर्यों से अने आविर्या पसी अने एना जुडे एना साथे नो जे सबन से एस सबन थी आगर नी जे कहानी से एना वीशे आपने नेक्स्ट प्रियों नी अंदर आपने चर्चा करीशू अस्तु